बेसिकली हम ग्राफ्टिंग जो करते हैं वो ज़्यादा फ्रूट्स लेने के लिए और ज़्यादा फ्लावर लेने के लिए, जल्दी फ्लावर लेने के लिए और जल्दी से फ्रूट लेने के लिए करते हैं। ग्राफ्टिंग एक पौधे का उनको बेहतर बनाने के लिए एक बहुत अच्छा तरीका है और ये बहुत सिंपल है। इसमें कुछ बातें हैं ऐसी जिनकी आपको जानकारी होना ज़रूरी है और ग्राफ्टिंग के लिए वो बहुत ज़रूरी हैं। ग्राफ्टिंग में एक तो बहुत जो पतली ब्रांचेस हैं, थिन, उनको ग्राफ्ट नहीं करना चाहिए। जैसे एज you can see, ये जो ब्रांच है ये ग्राफ्टिंग के लिए अनफिट है। थोड़ा सा मोटी ब्रांच लें, लाइक कम से कम पेंसिल की थिकनेस की ब्रांच होनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि जिस पौधे पे आप ग्राफ्ट करना चाहते हैं उसकी मोटाई और जो ब्रांच आप ग्राफ्ट करना चाहते हैं उसकी मोटाई ऑलमोस्ट सेम हो तो बहुत ही अच्छा रहता है। इसके बाद जो भी चीज़ आप ग्राफ्ट करते हैं उसको हम लोग एक टेप से बांधते हैं। ये पॉलीथीन की टेप आप देख सकते हैं जो खींचने पे टूटती नहीं है, ये आम आपको बाज़ार में मिल जाती है। इसी से हम ग्राफ्टिंग जो है वो करेंगे। अब मैं आपको इसको प्रैक्टिकली ग्राफ्ट करके दिखाता हूँ और पहले मैं आपको इससे पहले एक पौधों के बारे में बताता हूँ। ये हमारे पास एक अडेनियम का पौधा है। अडेनियम एक बहुत ही सुंदर फ्लावरिंग पौधा है जिसका ये कॉर्टेक्स बहुत मोटा हो जाता है और इसमें बहुत अच्छे फ्लावर इसमें आते हैं। बहुत कई सौ इसकी किस्में हैं जिसमें बहुत ही सुंदर सुंदर फ्लावर आपको मिलता है। ये पौधा जो है हमने सीड से ग्रोन किया है। इस पौधे पे हमें जो दूसरी जो अडेनियम की प्रजाति है जिस पे से ब्रांचेस हम काट के इस पौधे पे ग्राफ्ट करेंगे। इसमें आपको ध्यान ये रखना है कि ज़्यादा पतली जो ब्रांच है वो ना लें और ये भी ध्यान रखें कि जितने पौधे मोटे पौधे पे आप ग्राफ्ट करने जा रहे हैं उसके लिए उतनी ही मोटी ब्रांच आप दूसरे पौधे में से लें जितना मोटा ये पौधा है। पौधों की ग्राफ्टिंग हम नॉर्मल जो शेविंग ब्लेड होता है उससे करते हैं। इसकी एजेस पतली होती है और इसकी मोटाई बहुत कम होती है, इसलिए ये काटने में और ग्राफ्टिंग करने में इससे बहुत आसानी होती है। अब हम पहले जिस पौधे पे हमने ग्राफ्ट करना है उस पौधे को हम ऊपर से काटेंगे और इसके अंदर अब हम एक चीरा लगाएंगे, कट लगाएंगे। ध्यान रहे कट लगाते वक्त ये ध्यान रखिएगा कि कट जो है बिल्कुल बीच में लगे, अगर एक तरफ ज़्यादा चला जाएगा तो इसके फटने का डर हो जाएगा। अब हम वो ब्रांच लेंगे जो हमने इसके ऊपर ग्राफ्ट करनी है। इस ब्रांच को आप इतना पीस काट लीजिए और काटने के बाद इसको नीचे से इस तरीके से हम इसको काट लेंगे। एज you can see नीचे से ये पैनी होती चली जाती है ब्रांच। अब आप इसका जिस ब्रांच पे आपने ग्राफ्ट करना है उसका मुंह खोल के और इसके अंदर इसको अच्छे तरीके से फंसा देंगे। ये जो है, अब आप इस टेप से इसको जो है प्रॉपर तरीके से बांध देंगे, खूब कस के। जितना टाइट आप इसको बांध सकते हैं बांधिए। इसको बांधने के लिए थोड़ा सा आपको अपने ग्लव्स उतारने पड़ेंगे, क्योंकि हर पौधे में एक उसका जूस होता है जो हाथों में लगता है। इसको आप टेप को अच्छी तरीके से कस के आप बांध दीजिए ताकि ये बिल्कुल टाइट रहे। जितना ये टाइट रहेगा उतना ही इसको पकड़ने में आसानी रहेगी, चिपकने में। अगर आप इसको बांधना नहीं चाहते तो आप इसके ऊपर टेप के ऊपर रबड़ बैंड भी लगा सकते हैं। रबड़ बैंड को भी टाइट कर दीजिए। ये आपका पौधा ग्राफ्ट हो गया और अगले पंद्रह दिन के अंदर, बीस दिन के अंदर इसमें से आप देखेंगे कि नई शूट्स निकल आएंगी। ग्राफ्टिंग के बाद कुछ ध्यान रखने लायक बातें हैं जो मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा। उसमें पहला तो ये है कि आप जब ग्राफ्ट करेंगे पौधे को तो उसके बाद उसको तेज़ धूप में ना रखें, थोड़ा हल्की धूप छाया में रखें। दूसरी बात, जहाँ पर आपने पौधे पे ग्राफ्ट किया है उसके ऊपर ध्यान रहे कि पानी ना पड़े। पानी पड़ने से ग्राफ्टिंग का ख़राब होने का खतरा हो जाता है।